Hello foodies, welcome back to my channel. तो नवरात्रि स्पेशल आज हम बनाएंगे मिंट मसाला sabudana khichdi. बहुत ही मसालेदार, चटपटी, टेंगी सी ये खिचड़ी बनके तैयार होती है और व्रत में इसका तो मज़ा और भी दोगुना हो जाता है। तो खिले खिले दाने वाली खिचड़ी की रेसिपी आइए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे डेढ़ कप sabudana लिया है। कुछ छोटे-छोटे इसमें इंपॉर्टेंट टिप्स होते हैं जिसको अगर आप ध्यान में रखेंगे ना तो ये sabudana khichdi बहुत ही खिली खिली सी बनती है। पहले तो आप इसे अच्छे से धो के इसका जो एक्सेस स्टार्च होता है ना, जो पाउडर होता है, वो निकाल लीजिए। एंड then उसके बाद हम इसमें डालेंगे पानी। तो पानी इसमें जाएगा, हमने डेढ़ कप sabudana लिया है और यहाँ पे मैंने एक कप पानी डाला और ये आधे से भी कम, जितना आप sabudana लेंगे ना उसे दो तीन चम्मच कम ही पानी आप डालिए और उसके बाद इसे दो से ढाई घंटे ढक के रख दीजिए। और यहाँ पे मैंने लिया है आधा कप रोस्टेड पीनट, थोड़ा सा मैंने तवे पे भून लिया था मूंगफली को और इसे दरदरा कूट लिया। और यहाँ पे मैंने लिया है थोड़ा हरा धनिया, थोड़ा पुदीना। देखिए मुट्ठी भर हरा धनिया लिया जिसकी स्टेम भी मैंने ली है, पंद्रह बीस पत्ते पुदीने के, एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है मैंने और एक हरी मिर्च। और यहाँ पे मैंने डाला आधा चम्मच नमक और आधा चम्मच जीरा और आधा नींबू। और बस इसे जो है ना हम इसकी चटनी बना लेंगे। इस चटनी को पीसने में अगर आपको दिक्कत हो तो आप दो तीन चम्मच पानी भी डाल लीजिए। और अब sabudana को चेक कर लेते हैं। तो लगभग ढाई घंटे के बाद मैंने sabudana दे, दाना देखा, देखिए अच्छा खासा सॉफ्ट हो गया है। और अब आप देखिए मैंने इसे छन्नी में डाला, एक बूंद पानी इसमें नहीं है। क्यों? क्योंकि पूरा पानी जो है ना इसने अच्छे से ऑब्जर्व कर लिया। और देखिए छानी में मैंने डाला ना तो छन्नी से एक बूंद पानी जो है ना बिल्कुल नहीं टपका। और इसी टेक्निक से आपकी sabudana khichdi परफेक्ट खिली खिली बनती है। बिल्कुल एक्सेस वाटर इसमें एक बूंद भी नहीं होना चाहिए। और अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो कढ़ाई में मैंने लिया चार चम्मच तेल और उसमें डाला आधा चम्मच जीरा और एक हरी मिर्च। मिर्च आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर लीजिए। और अब मैंने चार छः कड़ी पत्ते इसमें डाल दिए। यहाँ पे दो आलूओं को मैंने इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट के रखा था तो वो इसमें ऐड कर दिया। आलूओं को अब हम इसमें जो है ना अच्छे से कुक कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे मीडियम फ्लेम पे आलूओं को जो है ना अच्छे से कुक कर लिया, ढक के थोड़ी देर रख दिया एंड then उसके बाद हम इसे चेक करेंगे। तो आलू जो है ना इस स्टेज तक अच्छे खासे कुक हो चुके हैं, सॉफ्ट हो चुके हैं। और अब आप चेक कर लीजिए एक आध आलू, तो आलू जो है ना सॉफ्ट हो चुके हैं। तो अब इस स्टेज में मैं इसमें डालूंगी पुदीने की चटनी जो कि हमने बिगनिंग में तैयार की थी। इसे डाल के आप जो है ना इसे ज़्यादा नहीं, एक से दो मिनट थोड़ा सा चला लीजिए ताकि सभी आलूओं में पुदीने की चटनी का अच्छा सा फ्लेवर आए।
ये वाली sabudana khichdi बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बनके तैयार होती है। इस चटनी में आप मिर्च, नमक अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो इसे बस मैंने दो मिनट थोड़ा भून लिया और ये sabudana जो हमने भिगा के रखा था ना, देखिए कैसे एक एक दाना मोतियों की तरह खिल रहा है। अब ये sabudana मैंने इसमें ऐड कर दिया। अब इस साबूदाने को आप अच्छे से कर लीजिए मिक्स एंड then उसके बाद हम इसे अगेन से जो है ना थोड़ी देर कुक कर लेंगे, क्योंकि हमारे साबूदाने थोड़े से कच्चे हैं, हमें इसे अच्छे से पका लेना है। तो पहले आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए ताकि चटनी का जो पूरा फ्लेवर है ना अच्छे से साबूदाने के हर एक दाने में आए। और अब मैंने इसमें डाला थोड़ा सा नमक। नमक वैसे मैंने चटनी में डाला है, आप उस हिसाब से ही डालिए, अदरवाइज़ sabudana khichdi में नमक ज़्यादा हो सकता है। तो नमक मिक्स करके स्लो फ्लेम पे मैंने इसे जो है ना ढक के कुक किया। तो थोड़ी देर के बाद हम इसे चेक करते हैं तो साबूदाने का कलर देखिए चेंज हो चुका है, थोड़ा सा ट्रांसलूसेंट हो चुका है, क्योंकि sabudana जो है ना अभी काफ़ी हद तक कुक हो चुका है। तो अब इस स्टेज में मैं इसमें ये जो पीनट हमने दरदरी पीस के रखी थी ना मूंगफली, वो ऐड कर देंगे। और अब इस मूंगफली को भी आप कर लीजिए अच्छे से मिक्स, और अच्छे से मिक्स करने के बाद अगेन से हम इसे जो है ना दो से तीन मिनट तक कुक कर लेंगे, ताकि सारे मसालों का साबूदानों में, आलू में, सब चीज़ों का जो है ना अच्छे से फ्लेवर फॉर्म हो जाए। तो इसे मिक्स करने के बाद बिल्कुल स्लो फ्लेम पे आप इसे ढक के जो है ना थोड़ी देर कुक कर लीजिए। और थोड़ी देर के बाद चेक करते हैं तो तैयार है हमारी मिंट मसाला sabudana khichdi, जो कि बहुत ही सुपर डिलीशियस बन के तैयार हुई थी। एंड फ्रेंड्स बिलीव मी, इतनी यमी लगती है ना कि पूछिए मत, आप बिल्कुल चटपटी चाट जैसा एक फ्लेवर आएगा। तो बस इसे सर्व करते हैं और आप देखिए इसका एक एक दाना कितना खिला खिला बना है, बिल्कुल नॉन स्टिकी सी ये sabudana khichdi बनके तैयार होती है। बस इसके ऊपर मैंने गार्निशिंग के लिए थोड़ा सा अनार दाना डाल दिया और थोड़ा सा हरा धनिया। और इसका देखिए आप एक एक दाना कितना खिला खिला सा बनके तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपको ये मिंट मसाला sabudana khichdi की रेसिपी, ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। जल्दी मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक thank you for watching, bye bye, take care.